नमस्कार में गोपाल और आप देख रहे हैं गोपाल पंडीजी आज हम चर्चा कर रहे हैं सोमवती आमावस्या कब है 2023 में देखे 2023 में जो पहली सोमवती आमावस्या है उसी की चर्चा कर रहे हैं उससे पहले यह दिया आप गोपाल पंडीजी यूटुब चैनल पहली बार ह प्रवरी 2022 दिन शोंगवार को पड़ा रही है और यह फालगुन की जो अमवश्या होती है उसमें पड़ा रही है होली से पहले आपको पतायते हैं इस दिन मुख्य रूप से क्या किया जाता है तो पुराणों में जो कहा गया है कहा गया है अस्वत्य मुले प्रडिधाय विष्णुम और आगे कहा गया विधाय सम्यक विविधोप चारई भगवान लक्ष्मी नाराण याने की विष्णु का अस्वत्य मूले अस्वत्य मतलब होता है पीपल तो पीपल के पेंध की नीचे उसकी जड़ के पास भगवान लक्ष्मी नाराण की मूर्ति हो यह उनकी फोटो हो कुछ भी ले जाकर के और पीपल के पेंड की नीचे स्थापित करना चाहिए अगर कुछ नहीं तो पीपल के पेंड की जड़ जो होती है उसमें पूजन करना चाहिए और जो भी आप पास है विविधोप चारही की मतलब ही होता है कि आप से जो हो पाए जितना हो पाए उतना पूजन करिए और पूजन करने के बाद प्रदक्षिना करना चाहिए प्रणाम करना चाहिए फाल दक्षिना इत्याजी जो है उसे चठाना चाहिए फिर यह था सकती आप जितना प्रदक्षिना कर सकते हैं उतना करिए इसी प्रका जै स्रीमन नारे